जो इंडिया गठबंधन उन्होंने बनाया है, जो इंडिया गठबंधन पिछले बार एक गठबंधन बना था चंद्रबाबू नायडू जी का, उनका क्या हर्ष हुआ स्टेट में नहीं। तो माननीय nitish kumar जी का भी बिहार के बाहर अगर आप देखेंगे तो कहीं पर कोई वजूद नहीं है। मकसद उनका सिर्फ एक है कि हमको नरेंद्र मोदी जी को प्रधानमंत्री नहीं बनने देना है, भाजपा के गठबंधन NDA गठबंधन है उस, उस वहाँ उसको सत्ता में नहीं लाना। आज भी माननीय नरेंद्र मोदी जी के समक्ष कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है प्रधानमंत्री के रूप में जो ऐसा दिखता है कि कोई प्रधानमंत्री उनके समक्ष खड़ा होता है। अगर आप सिर्फ कहिएगा कि फलना व्यक्ति हमको नापसंद है और व्यक्ति बहुत अच्छा काम कर रहा है तो उसको हटाने से देश का भला थोड़े होगा। आपके पास ऐसा क्या मॉड्यूल है, क्या डेवलपमेंट प्रोग्राम लेके आप आएंगे?
NDA आज अगर देखा जाए तो जातीय गणित से कमजोर दिख रही है। 24 का नैया फिर कैसे पार लगेगा?
तो राजनीति में फॉर्मूला नहीं चलता, राजनीति में परसेप्शन चलते हैं और समय समय पर परसेप्शन चेंज होते हैं। और जहाँ तक माननीय nitish kumar जी का सवाल है तो माननीय nitish kumar जी जो 14 में जो उनका इमेज था, 10 में जो इमेज था, आज nitish kumar जी का नहीं रहे। आप मिल गए हैं और जातीय गणित को आप जोड़ रहे हैं, लेकिन जनता के बीच में क्या मैसेज है ये देखना होगा। आज आप मन से नहीं जुड़े हैं, मजबूरी में जुड़े हैं, सौदेबाजी हो रही है। तो इस गठबंधन कितना चलेगा जहां पर आप कमिटमेंट नहीं है, कोई भी आपका एक रूपता नहीं है।
नमस्कार, मेरा नाम उदीप तारन है। The Bihar Top में आप सभी का स्वागत है। देखिए, लोकसभा में महज अब आठ महीने का, आठ महीने से भी कम समय रह गया है और बिहार में इसका आगाज हो चुका है। बिहार ही वो राज्य है जहां से विपक्षी एकता की मुहिम शुरू होती है और NDA गठबंधन का भी अब अंतिम स्वरूप जो है वो लगभग तय कर दिया गया है। जीतन राम मांझी की पार्टी हिंदुस्तान अवाम मोर्चा अब NDA का हिस्सा है। NDA की तरफ से वो चुनाव लड़ेंगे लोकसभा में, NDA को मजबूत करेंगे। उसी मुद्दे पर हम बात करेंगे। हमारे साथ santosh suman है, पूर्व मंत्री रहे हैं और बिहार में हिंदुस्तान अवाम मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष, माफ कीजिएगा, राष्ट्रीय अध्यक्ष। अ, सवाल है कि सर आप लोग सबसे पहले nitish kumar बात कर लेते हैं। nitish kumar के साथ आप लोग का एक लंबा अनुभव रहा है, पिछले 18 सालों में कई बार उनके साथ आप लोग काम किए, उनके पहले भी कर चुके हैं। अब nitish kumar एग्जिट कर चुके हैं सर NDA से। NDA आज अगर देखा जाए तो जातीय गणित से कमजोर दिख रही है। 24 का नैया फिर कैसे पार लगेगा?
देखिए, माननीय nitish kumar जी व्यक्तिगत तौर पर आज भी हम लोग उनका सम्मान करते हैं और राजनीति में अपना अपना सबका एजेंडा होता है और माननीय nitish kumar जी किन कारणों से महागठबंधन में गए हैं इसकी जानकारी नहीं है और हम लोग उस मुद्दे से भिन्नता रखते थे इसलिए अलग हुए हैं। और जहाँ तक आप बोल रहे हैं जातीय गणित की बात बोल रहे हैं, देखिए चुनाव अगर जातीय गणित को देख करके लड़ा जाए तो उसे अगर आप जोड़ते हैं, जैसे 14 की बात आप कर लें, जनता दल यूनाइटेड एक से अकेले लड़ी थी और उसके बाद राजद अकेले लड़ी है, और दोनों को वोट अगर आप जोड़ दें उस बेसिस पर तो वो फॉर्मूला कीजिएगा तो सब सीट पर तो जीत ही जाएंगे हम लोग, हम लोग फिर हैं कहाँ। लेकिन राजनीति में वो फॉर्मूला नहीं चलता है, राजनीति में परसेप्शन चलते हैं और समय समय पर परसेप्शन चेंज होते हैं। और उन्नीस की बात आप कर रहे हैं तो एक बहुत बड़ी बात हुई थी कि नरेंद्र मोदी जी के सपोर्ट में सब लोग थे और यहाँ उनचालीस सीट जीते चालीस में। यही नहीं, देश के कई एक ऐसे प्रदेश हैं जहाँ सभी सीटें bjp को मिला, जैसे गुजरात है और भी जगह है। तो परसेप्शन क्या कहता है और लीडरशिप क्या है, जनता का मूड क्या है, इस पर डिपेंड करता है, ना कि आप मिल जाइए, मिल जाने से आप मिल गए हैं और जातीय गणित को आप जोड़ रहे हैं, लेकिन जनता के बीच में क्या मैसेज है ये देखना होगा। हम जो समझते हैं, हम समझते हैं कि आज भी माननीय नरेंद्र मोदी जी के समक्ष कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है प्रधानमंत्री के रूप में जो ऐसा दिखता है कि कोई प्रधानमंत्री उनके समक्ष खड़ा होता है। अब माननीय नरेंद्र मोदी जी जो हमारे प्रधानमंत्री हैं और नौ सालों का कार्यकाल में पूरे देश दुनिया में उनका नाम हुआ है और एक इमर्जिंग लीडर, जो वर्ल्ड लीडर जिसको कहते हैं, पावरफुल लीडर की बात अगर आप कहें तो उस रूप में उभरे हैं। और उसके बाद देश की इकोनॉमी की बात करें तो तीसरी अर्थव्यवस्था की बात हो रही है, अभी हम पांचवी अर्थव्यवस्था हैं और निश्चित तौर पर सभी वर्गों को लेकर चलने का काम करती है। तो जनता का जो मूड है और जनता का जो विश्वास है अभी भी नरेंद्र मोदी जी पर है। तो नरेंद्र मोदी जी नेता हैं और परसेप्शन है, लोग उनको पुनः देखना चाहती है चौबीस में। इसलिए इस तरह का समीकरण कभी राजनीति में नहीं चलता है कि वो समाज जोड़ लीजिए। और जहाँ तक माननीय nitish kumar जी का सवाल है तो माननीय nitish kumar जी जो चौदह में जो उनका इमेज था, दस में जो इमेज था, आज nitish kumar जी का नहीं रहे। हर व्यक्ति का एक होता है, हम भी इंसान हैं तो हम भी जवान हैं तो बूढ़ा होने वाले हैं, और तो उसी हिसाब से माननीय nitish kumar जी का जो दौर था वो दौर निकल चुका है। अब वो उनका, अब उनको लोग दूसरे कारणों से जानने लगे हैं। प्रशासन पर पकड़ उनकी कमज़ोर हो गई है। आए दिन आप देख रहे हैं कि जिस तरह से बिहार में जो घटनाक्रम है, वारदातें हो रही है, चोरी डकैती मर्डर इस तरह की बात हो रही है। अब लोग उनको अब देखना नहीं चाहते हैं, अब लोग कोई नया को देखना चाहते हैं। और लोकसभा में वो प्रधानमंत्री के कैंडिडेट हैं भी नहीं, खुद कह रहे हैं कि हम प्रधानमंत्री कैंडिडेट नहीं है। जो इंडिया गठबंधन उन्होंने बनाया है, जो इंडिया गठबंधन पिछले बार एक गठबंधन बना था चंद्रबाबू नायडू जी का, उनका क्या हर्ष हुआ स्टेट में नहीं। तो माननीय nitish kumar जी का भी बिहार के बाहर अगर आप देखेंगे तो कहीं पर कोई वजूद नहीं है, राजनीतिक तौर पर कोई वजूद नहीं।
ये यही सवाल मेरा अगला भी है सर कि <clears throat> आप लोग लगातार अभी एक दौरा आपने लंबा चौड़ा किया पिछले तीन महीने में, कई जिला आप घूमे बिहार के, लोगों के बीच <clears throat> जो विपक्षी एकता की बात चल रही है, एक जो नया अलायंस बना है I N D I A, उसको लेकर क्या रिस्पॉन्स दिखा और क्या आपको लग रहा है कि बिहार में मई तक ये गठबंधन टिक पाएगा?
देखिए, गठबंधन जो बना है इस हड़बड़ी में बना है और इस परेशानी में बना है कि हमको किस तरह से भारतीय जनता पार्टी को सत्ता से हटा देना है। मकसद उनका सिर्फ एक है कि हमको नरेंद्र मोदी जी को प्रधानमंत्री नहीं बनने देना है, भाजपा के गठबंधन NDA गठबंधन है उस, उस वहाँ उसको सत्ता में नहीं लाना है। ये बात के लिए नहीं है, उनके पास कोई ऐसा विजन नहीं है कि हम देश का डेवलपमेंट मॉड्यूल क्या होगा उनका। आप कैसे माननीय नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री जी से आप अच्छा करेंगे, कैसे आप जो इकोनॉमी की बात हो रही है वो हम तीसरी इकोनॉमी व्यवस्था में आप क्या करेंगे, तो ये सब कोई बात नहीं है, सिर्फ एक ही बात है कि हमको हटा देना है। अरे हटा देने से क्या होता है? अगर आप सिर्फ कहिएगा कि फलना व्यक्ति हमको नापसंद है और व्यक्ति बहुत अच्छा काम कर रहा है तो उसको हटाने से देश का भला थोड़े होगा। आपके पास ऐसा क्या मॉड्यूल है, क्या डेवलपमेंट प्रोग्राम लेके आप आएंगे, आप वो बात कीजिए ना। तो यहाँ पर छब्बीस पार्टियों का गठबंधन है और सब पार्टी अपने जगह पर रीजनल स्तर पर एक क्षेत्रीय छत्र जिसको कहते हैं वो हैं, और हर क्षेत्र में उनका अपना एक पकड़ है। ऐसा नहीं है कि हम कहें कि नहीं है। बिहार में देखिए तो राजद है, जनता दल यूनाइटेड है, कहीं भी किसी भी प्रदेश में देखिए तो सबकी महत्वाकांक्षा एक बड़ी महत्वाकांक्षा है, और वो महत्वाकांक्षा है कि प्रधानमंत्री के चेयर तक। ममता बनर्जी जी चाहती है, केजरीवाल जी भी चाहते हैं, हर जगह लड़ रहे हैं, उनका पंजाब में भी हुआ है, गुजरात में भी उन्होंने दिखाया, हिमाचल में भी दिखाया और उत्तराखंड वगैरह राज्यों में भी, तो भी उनकी भी इच्छा है कि हम प्रधानमंत्री बने। तो वहाँ पर डिसाइड ही नहीं हो पा रहा कि एक लीडर कौन होगा जिस लीडरशिप के अंदर में हम काम करेंगे। तो पहले वो तो सॉलिडिटी होनी चाहिए। आज आप मन से नहीं जुड़े हैं, मजबूरी में जुड़े हैं, सौदेबाजी हो रही है, तो इस गठबंधन कितना चलेगा जहाँ पर आप कमिटमेंट नहीं है, कोई भी आपका एक रूपता नहीं है, तो आप अनडिवाइड डिवाइडेड हैं, चारों तरफ सबका अपना अपना आइडियोलॉजी है, सब अपनी अपनी बातें कर रहे हैं। तो जनता में भी तो जनता भी तो देख रही है कि यहाँ पर कोई ऐसा आदमी ही नहीं है कि सबको लेके चलने वाला है। और इतिहास गवाह है कि बहुत सारे लोग कांग्रेस के अलावा भी बने हैं, कितना दिन चले हैं, कोई साल भर चलते हैं, छः महीना चलते हैं। तो स्टेबिलिटी जिसके पास है आज के डेट में भारतीय जनता पार्टी के पास है, NDA के पास स्टेबिलिटी है, और एक नेता भी हैं जो स्टेबल नेता हैं और उनके सभी उन नेतृत्व में काम कर रहे हैं। हम लोग जितना अड़तीस उनचालीस दल हैं सब नरेंद्र मोदी जी को नेता मानते हैं, लेकिन वहाँ पर अभी डिसाइड होना है कौन बनेगा ना बनेगा, कांग्रेस वाले बनेंगे कि स्टालिन बनेंगे कि ममता बनर्जी बनेंगे कि केजरीवाल बनेंगे, मैंने अभी वो डिसाइड नहीं है। तो जब तक जनता के समक्ष आप ये बात नहीं कर पाए हैं तो आप पर कैसे विश्वास करेंगे।